आज हम बनाने वाले हैं iftar स्पेशल रेसिपी Lollipop. ये बच्चों से लेके बूढ़ों तक सभी को पसंद आएगी और ये बन जाएगी घर की ही चीज़ों से। तो प्लीज़ video ko Pura देखिए। अगर वीडियो आपको पसंद आती हो तो Please Subscribe ज़रूर कीजिए। हम इतनी मेहनत से वीडियो बनाते हैं तो एक Subscribe तो ज़रूर बनता है। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है दो आलू, दो उबले आलू यहाँ पे मैंने ले लिए हैं। इसे आपको ऐसे ही ग्रेट कर लेना है। तो देख सकते हो आप, ऐसे ही आपको बारीक बारीक यहाँ पे ग्रेट कर लेना है। तो चलिए यहाँ पे आलू को हम ग्रेट कर लेते हैं। दो आलू से यहाँ पे पांच Lollipop आपके बन जाएगी आराम से। तो थोड़ा सा धनिया मैं उसमें कट कर लूँगी। धनिया की पत्ती धो के आपको कट कर लेनी है बारीक बारीक। और यहाँ पे मैं यूज़ करूँगी दो ब्रेड स्लाइस के। तो यहाँ पे दो आलू के लिए मैंने यहाँ पे दो ब्रेड के स्लाइस लिए हैं। अगर ब्रेड आपके थोड़े से छोटे हो तो आप तीन भी यूज़ कर सकते हो। तो इसे आपको ऐसे ही तोड़ लेना है। और तो चलिए यहाँ पे हम स्पाइसेस यूज़ करेंगे। यहाँ पे मैं थोड़ा सा ऑरिगेनो यूज़ करूँगी। अगर आपके पास हो तो ऐड कीजिए, वरना आप स्किप कर सकते हो। तो चलिए यहाँ पे ऑरिगेनो मैंने ऐड कर लिया है। अब हम स्पाइसेस ऐड करेंगे। एक चम्मच यहाँ पे मैंने लाल मिर्ची पाउडर ऐड किया है और यहाँ पे मैंने वन फोर चम्मच के करीब हल्दी पाउडर भी मैं यूज़ करूँगी। देखिए हल्दी पाउडर मैंने ऐड कर लिया है। मसाले आप अपने टेस्ट के अनुसार ऐड कर सकते हो, नमक आपके स्वाद के अनुसार ऐड कीजिए। तो चलिए यहाँ पे मैं डालूँगी गरम मसाला पाउडर वन फोर चम्मच के करीब। और यहाँ पे हम ऐड करेंगे कोरिएंडर पाउडर, धनिया का पाउडर यहाँ पे यूज़ करूँगी मैं एक चम्मच के करीब। तो यहाँ पे सारे मसाले हमने ऐड कर लिए। थोड़ा सा मैंने यहाँ पे चिली फ्लेक्स भी ऐड किया है, इससे भी बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। तो इसे आपको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है हाथों से, पूरा अच्छी तरीके से इसे बाइंडिंग आपको कर लेनी है। तो, तो चलिए यहाँ पे हमारा मिक्सचर भी रेडी है। यहाँ पे मैंने मैदा और पानी का घोल बना के रखा है। चीज़ भी यहाँ पे रेडी है, मोजरेला चीज़। ये मैंने ब्रेड क्रम घर में ही बनाया है। ब्रेड को आपको मिक्सी में पीस लेना है, आसान तरीके से आपके ब्रेड क्रम बन जाएगी। तो यहाँ पे हाथों में आपको थोड़ा सा मिक्सचर ऐसे ले लेना है, थोड़ा सा उसे आपको चौड़ा कर लेना है ताकि इसमें हम चीज़ फिल कर सकें। तो देखिए ऐसे ही आपको कर लेना है। उसके अंदर आपको मोज़रेला चीज़ भर देना है। जो ऐसी क्यूब में मिलती है आप वो भी भर सकते हो, स्लाइस भी आप ले सकते हो, जो भी चीज़ आपके पास अवेलेबल हो वो आप यूज़ कर सकते हो। तो ऐसे ही करके आपको ऐसे राउंड में इसे फोल्ड करना है। देखिए ये मेरे पास एक आइसक्रीम की स्टिक थी, इसे आपको ऐसे ही रख लेना है और ऊपर से आपको दबाते हुए इसे प्रेस करना है। बिल्कुल भी Lollipop का शेप इसे आपको बना लेना है। तो आसान तरीके से बन जाता है। ये वाला काम आप बच्चों को भी दे सकते हो, बच्चों को भी बहुत ज़्यादा ये काम पसंद आता है। तो ऐसे ही आपको हाथों से थोड़ा सा दबाते हुए बिल्कुल Lollipop का शेप दे सकते हो। तो देखिए कितना आसान तरीके से यहाँ पे बन गया है। देखने में बिल्कुल ये चिकन का Lollipop ही आपको नज़र आएगा और खाने में भी टेस्ट बहुत सेम होगा, बिल्कुल भी आपको पता नहीं चलेगा कि ये veg lolipop है। तो चलिए ऐसे ही हम बना लेते हैं सारे ही Lollipop. तो यहाँ पे मैं और एक बार आपको बता देती हूँ। ऐसे आपको आलू का मिक्सचर ले लेना है, उसमें आपको भर देना है मोज़रेला चीज़ या जो भी चीज़ आपके पास हो। देखिए ऐसे ही भर के आपको उसे राउंड कर लेना है और एक आइसक्रीम की स्टिक आपको लेके उसे Lollipop का शेप दे देना है। देख सकते हो कितना आसान तरीका है। और ब्रेड क्रम आप घर में ही बनाइए, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है हमारी रेसिपी का और बहुत ज़्यादा क्रंची भी ये बनते हैं। जो हम बाहर के लेते हैं ब्रेड क्रम्स और सूखे हुए बिल्कुल अच्छे नहीं होते हैं। तो मैं आपको प्रेफर करूँगी घर में ही आप दो तीन ब्रेड की स्लाइस लेके उसे मिक्सी में आपको चला लेना है। बहुत ज़्यादा आसान तरीके से ये ब्रेड क्रम घर में बन जाते हैं। तो देखिए यहाँ पे सेकेंड भी हमारा Lollipop बन चुका है। ये रेसिपी एक ऐसी है, बच्चों से लेके बूढ़ों तक सबको ही ये रेसिपी पसंद आने वाली है और बच्चे तो बार बार आपसे ये रेसिपी बनाने को बोलेंगे, क्योंकि मेरे बच्चे को भी ये रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आई है। तो देख सकते हो यहाँ पे Lollipop मैंने बना लिए हैं। तो सबसे पहले इसे आपको मैदे के घोल में ऐसे ही डिप करना है। आप किसी चम्मच से भी इसे कर सकते हो ऊपर से गिराते हुए। और इसे आपको बाद में ब्रेड क्रम से अच्छी तरीके से कोट आपको कर लेना है। तो देखिए मैंने थोड़ा सा चम्मच का भी यूज़ किया था। अच्छी तरीके से आपको कोट कर लेना है। फिर आपको इसे ब्रेड क्रम से पूरी अच्छी तरीके से कवर कर लेना है ताकि ब्रेड क्रम अच्छी तरीके से ये कोट कर ले। पता नहीं आजकल यूट्यूब पे क्या हो गया है, हम इतनी अच्छी अच्छी रेसिपीज़ बनाते हैं पर कोई Subscribe नहीं करता है। जो कोई गंदी वीडियो, जो कोई फालतू वीडियो को बहुत ज़्यादा सब्सक्रिप्शन मिल जाती है। तो प्लीज़ मेरी वीडियो को ज़रूर Subscribe कीजिए ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिल सके और मैं इसे लॉन्ग टाइम तक कर सकूँ। तो चलिए यहाँ पे अच्छी तरीके से आपको बहुत अच्छा गर्म ऑयल होना चाहिए, उसे आपको Lollipop को ऐड करके अच्छी तरीके से फ्राई कर लेना है। तो देखिए जब आप Lollipop को ऐड करो फिर इसके बाद आपको फ्लेम को थोड़ी सी मीडियम कर देनी है। तो ऐसे ही आपको डिप करना है, मैदे की स्लरी में पहले डिप करना है, फिर इसे आपको ब्रेड क्रम से कोट करना है और आपको यहाँ पे फ्राई कर लेना है। देखने में रेसिपी जितनी ज़्यादा सुंदर लग रही है और खाने में उससे ज़्यादा इसका टेस्ट अच्छा होगा। तो ये एक बार ये रेसिपी ज़रूर बनाइए। तो देख सकते हो कितना अच्छा कलर आ चुका है। तो ऐसा कलर आने तक ही आपको इसे फ्राई करना है मीडियम फ्लेम पर।
तो देख सकते हो हमारे Lollipop यहाँ पे बन चुके हैं। मैं ऐसे ही बना लेती हूँ सारे ही Lollipop. तो देख सकते हो फ्रेंड कितना अच्छा लग रहा है यहाँ पे लुक वाइज, बिल्कुल भी KFC के जो होते हैं। तो आप इसे घर में ही बना सकते हो। अगर आप चिकन वगैरह नहीं खाते हो तो इसे आप ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत ही अच्छी रेसिपी है। तो ये रेसिपी जब आप ट्राई करो तो इसके बाद मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइए आपके यहाँ कैसी बनी ये रेसिपी। तो देख सकते हो चीज़ कितना अच्छा यहाँ पे मेल्ट हुआ है। तो प्लीज़ अगर ये वीडियो थोड़ी भी आपको अच्छी लगी हो, रेसिपीज़ अच्छी लगी हो, तो इस इफ्तार पर इसे ज़रूर बनाइए और मुझे ज़रूर कमेंट कीजिए, Subscribe ज़रूर कीजिए।